हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आपका फार्मा एजुकेशन के सबसे बड़े digital platform GPAT discussion centre में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं OSSSC PHARMACIST MARATHON SERIES part 60। दोस्तों इस पार्ट 60 में हम बात करेंगे, सबसे पहले अगर हम देखें तो यहाँ पर टॉपिक कौन सा लेने जा रहे हैं। पार्ट 60 में हमारा टॉपिक है स्टेराइल डोजेस फॉर्म और, और Parenteral प्रोडक्ट्स, और ये आपका फार्मास्यूटिक्स 2 सब्जेक्ट के, अ, अंतर्गत आता है। इसमें दोस्तों जैसे कि आपको पता ही है कि हम इस पूरी सीरीज में, हम इस पूरी सीरीज में 2500 एमसीक्यू करने जा रहे हैं। और दोस्तों तो इस इन एमसीक्यू से डेफिनेटली, डेफिनेटली काफी आपको हेल्प होने वाली है आपके OSSSC PHARMACIST एग्जाम में। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। आज का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट और इस सीरीज का क्वेश्चन नंबर 1181, total solid content for SWFI। SWFI के लिए टोटल सॉलिड कंटेंट कितना होना चाहिए? यस, तो चलिए देखते हैं हम यहाँ पर। तो क्वेश्चन के हिसाब से अगर ऑप्शंस देखें हम तो not more than 10, not more than 20, not more than 30, not more than 40। देखिए यहाँ पर एसडब्ल्यूएफआई का पूछा गया है, तो एसडब्ल्यूएफआई का जो सॉलिड कंटेंट है वो डिपेंड करता है वॉल्यूम के ऊपर। किसके ऊपर दोस्तों? वॉल्यूम के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पर अगर देखें तो आ, कह सकते हैं कि आपका जो हायर वॉल्यूम है उसके लिए कम परमिटेड रहता है और लोअर वॉल्यूम के लिए ज्यादा परमिटेड रहता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये सारे तीनों वैल्यूज आपको एसडब्ल्यूएफआई के लिए तीनों वैल्यूज जो आपको मिल जाएँगी, not more than 20 ppm, not more than 40 ppm। लेकिन यदि हम यहाँ पर बात करें, अगर हमें लग रहा है कि आंसर तो तीनों ही है, ये हमें तीनों ही आंसर लग रहे हैं, नहीं बेटा, यहाँ पर देखने की जरूरत है कि मैक्सिमम लिमिट क्या हो सकती है। ये तो मिनिमम लिमिट है, तो मैक्सिमम लिमिट अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या हो रहा है, 40 ppm। 40 ppm is the maximum limit. तो लिखा हुआ है ना नॉट मोर देन, तो नॉट मोर देन मींस क्या है कि एसडब्ल्यूएफआई के केस में अगर हम बात करें, किसके केस में दोस्तों, एसडब्ल्यूएफआई के केस में अगर हम बात करें तो यहाँ पर, यहाँ पर क्या होगा, total solid content for, uh, SWFI होगा नॉट मोर देन 40। हालाँकि 20 भी होगा, 30 भी होगा, 40 भी, uh, 40 भी होगा, लेकिन यहाँ पर जो मैक्सिमम लिमिट है उसको हम करना पड़ेगा कंसीडर, क्योंकि नॉट मोर देन दिया हुआ है। और ये 10 ppm जो होता है डब्ल्यूएफआई की लिमिट होती है। डब्ल्यूएफआई के लिए केवल एक ही लिमिट होती है। यहाँ वॉल्यूम के हिसाब से हम डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते या वॉल्यूम के हिसाब से डिफरेंशिएट नहीं कर सकते कि सॉलिड कंटेंट कितना होना चाहिए। तो जो करेक्ट आंसर आएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का क्या होगा, D is the right answer of this question. चलिए आंसर चेक करते हैं। Yes, D is the right answer.
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तो मैक्सिमम लिमिट दिया हुआ है, वो कितना दिया आपका, 40 लिमिट दिया हुआ है। अब इसके बारे में कुछ और डिफरेंसेस हैं, इनको हम देख लेते हैं। स्टेरिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो वाटर फॉर इंजेक्शन पायरोजन फ्री तो होता है लेकिन स्टेराइल नहीं होता है, जबकि sterile, sterile water for injection sterile भी होता है और पायरोजन फ्री भी होता है। प्रिपरेशन मेथड के बारे में बात करें तो प्रिपरेशन मेथड इसकी डिस्टिलेशन, रिवर्स ऑस्मोसिस, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, हीटिंग, ये सारी मेथड भी होती है इसमें यूटिलाइज इसको स्टेराइल वाटर फॉर इंजेक्शन को बनाने के लिए, लेकिन इसमें हम थर्मल मेथड से इसको स्टेराइल भी बना देते हैं। सॉलिड कंटेंट के बारे में बात करें तो 10 ppm इसके लिए, अ, डब्ल्यू एफ आई के लिए और नॉट मोर देन 40 ppm किसके लिए, एस डब्ल्यू एफ आई के लिए। Ionic content, total organic carbon, bacterial count, endotoxin unit, residue on evaporation, conductivity और पीएच, ये सारे के सारे पॉइंट आप देख सकते हैं यहाँ पर कंपेयर किए गए हैं दोनों के, डब्ल्यू एफ आई के और एस डब्ल्यू एफ आई के। तो दोस्तों ये हमें याद रखने हैं पॉइंट्स, हमें क्वेश्चंस आते हैं। तो ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा था, हो सकता है कि आपको इससे मिलता जुलता क्वेश्चन आगे भी आपको देखने को मिल जाए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The general purpose soda lime glass is not a suitable material for the fabricating the container for, yes, तो general purpose soda lime glass, ये आपका ग्लास का नाम दिया है। तो हमें पता है कि जनरली हम जो <coughs> ग्लास पढ़ते हैं वो हम पढ़ते हैं type 1, type 2, type 3 and type 4। Type 1 आपका जो होता है आपका हाईली रेजिस्टेंस बोरोसिलिकेट ग्लास होता है, highly resistance borosilicate glass top का ग्लास होता है। फिर उसके बाद होता है सेकंड वो ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास, फिर थर्ड होता है, थर्ड होता है आपका सोडा लाइम ग्लास, और लास्ट होता है आपका general purpose soda lime glass. तो general purpose soda lime glass जो होता है, अगर हम बात करें इन तीनों को देखें, ये तीनों के तीनों आपके पेरेंटल की पैकेजिंग में यूज करते हैं। किसमें? पेरेंटल की पैकेजिंग में यूज किए जाते हैं तीनों के तीनों। ओके, तीनों के तीनों पेरेंटल की पैकेजिंग में यूज किए जाते हैं। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर ये नहीं पूछा गया कि यहाँ पर पूछा गया इसके बारे में, टाइप 4 के बारे में। टाइप 4 जो general purpose soda lime glass होता है वो पेरेंटल के लिए यूज नहीं किया जाता है, not use for the parenteral packaging, parenteral packaging के लिए यूज नहीं करते। तो किसके लिए यूज करते हैं हम? ओरल प्रिपरेशंस के लिए हम इसको स्पेशली यूज करते हैं, जो कि नॉन पेरेंटल कैटेगरी में आती है। तो इसको हम general purpose soda lime glass या फिर नॉन पेरेंटल ग्लास के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से? नॉन पेरेंटल ग्लास के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो यहाँ पर अगर ऑप्शंस देखें हम, option A parenteral, option B oral solution, liquid for external use, dry powder. तो oral solution, liquid for external use और आपका ड्राई पाउडर, इन तीनों के लिए क्या होगा, जो टाइप 4 ग्लास है वो क्या होगा, यूज होता है। टाइप 4 ग्लास क्या होगा, इनके लिए यूज होगा, लेकिन ये इसके लिए यूज नहीं होगा, not use for the parenteral, not used for the parenteral. Question में यही पूछा गया है किसके लिए यूज नहीं होता, तो इसके हिसाब से करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, A is the right answer of this question.
ये क्या हो जाएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर ए होगा। चलिए चेक कर लेते हैं हम। Yes is the right answer of this question. चलिए देख सकते हैं यहाँ पर एक कंपैरिजन दिया गया। टाइप वन जो है आपका हाईली रेजिस्टेंस बोरोसिलिकेट ग्लास है, type two treated soda lime glass, type three soda lime glass, type four non parenteral या जनरल, जनरल पर्पज ग्लास के नाम से जाना जाता है। इनके लिए टेस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं दोस्तों, टेस्ट हमें याद रखने हैं। जैसे कि हम बात करें टाइप वन के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट, टाइप थ्री के लिए भी पाउडर ग्लास टेस्ट और टाइप फोर के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट यूज करते हैं, जबकि टाइप टू के लिए वाटर अटैक टेस्ट हम लोग यूटिलाइज करते हैं। ये आपके कंज्यूम्ड वॉल्यूम है, किसके लिए, आ, किसका वॉल्यूम कंज्यूम्ड इन टेस्ट में कितना एच टू एस ओ फोर का वॉल्यूम कंज्यूम्ड हो रहा है उसके हिसाब से ये दिया गया। तो आप देख सकते हैं टाइप वन के लिए वन एम एल, टाइप टू के लिए अलग-अलग होता है, लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल के लिए पॉइंट टू और स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल के पॉइंट सेवन वॉल्यूम कंज्यूम होगा। सोडा लाइम ग्लास में देखें तो eight point five M L, zero point zero two normal H two S O four volume consume होगा। और यहाँ पर अगर बात करें टाइप फोर के लिए आपका फिफ्टीन एम एल, कितना फिफ्टीन एम एल वॉल्यूम कंज्यूम होगा। एप्लीकेशंस के बारे में बात करें तो टाइप वन बफर्ड और अनबफर्ड एक्वस सॉल्यूशंस के लिए यूज करते हैं। टाइप टू के बारे में बात करें तो स्पेशली बफर्ड एक्वस सॉल्यूशन इनका पीएच सेवन से कम होता है, मतलब एसिडिक प्रिपरेशन के लिए यूज करते हैं। कभी कभार ड्राई पाउडर और ऑलिएजिनस प्रिपरेशन के लिए भी यूटिलाइज कर सकते हैं। टाइप थ्री को ड्राई पाउडर और ऑलिएजिनस के लिए स्पेशली यूटिलाइज करते हैं, लेकिन टाइप फोर के बारे में बात करें तो इसको पेरेंटल के लिए यूज नहीं करते, not use for the parenteral. चलिए तो ये हो गया डिस्क्रिप्शन, आगे बढ़ते हैं। Which is the correct for water for injection? Water for injection के लिए करेक्ट क्या है डब्ल्यू एफ आई के बारे में। ओके चलिए करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं पहला option, total solid 20 ppm pyrogen free. देखिए जो डब्ल्यू एफ आई के बारे में बात करें तो एक तरीके से बेसिक टाइप का वाटर होता है जो कि पेरेंटल की मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज करते हैं। पायरोजन फ्री तो होता है बट सॉलिड कंटेंट 10 ppm नहीं, अ, 20 ppm नहीं होता, 10 ppm होता है। कितना होता है? 10 ppm। Total solid content 10 ppm and pyrogen free, ये स्टेटमेंट सही हो सकता है। Total solid 10 ppm sterile and pyrogen free, sterile नहीं होता, पायरोजन फ्री तो होगा लेकिन स्टेराइल नहीं होगा। टोटल सॉलिड 20 ppm, ये तो पूरा ही स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो यदि यहाँ पर अगर हम बात करें, यहाँ पर बात करें स्टेटमेंट बी को या ऑप्शन बी को अगर हम देखें यहाँ पर, तो total solid content, total solid content कितना होगा यहाँ पर 10 ppm होगा और नॉट मोर देन, इसको हम टोटल सॉलिड कंटेंट को थोड़ा सा और इसको क्लियर करना चाहेंगे, नॉट मोर देन 10 ppm और ये must be pyrogen free but not sterile. तो कुछ प्रॉपर्टी होती है वाटर फॉर इंजेक्शन की, not sterile but pyrogen free, sterile नहीं होता बट पायरोजन फ्री। कैसा होता है? पायरोजन फ्री होता है। और सॉलिड कंटेंट अगर बात करें तो not more than 10 ppm। Okay, total solid content कितना हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर? नॉट मोर देन 10 ppm।
चलिए आगे बढ़ चलते हैं। करेक्ट आंसर बी है जो हम लोगों ने आइडेंटिफाई किया था। ये कर, करेक्ट इसका डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 1184, यानी इसका आज के डिस्कशन का फोर्थ नंबर का question. The following ingredient is used as antioxidant. Antioxidant की तरह यूज किया जाता है as well as chelating agent. Okay, antioxidant भी और चिलेटिंग एजेंट भी। चलिए देखते हैं हम लोग options. Ascorbic acid, EDTA, citric acid, phenyl mercuric acetate. तो सबसे पहले मैं फिनाइल मर्क्यूरिक एसिटेट की तरफ चलता हूं क्योंकि ये, ये जो कह सकते हैं ऑप्शन पूरी तरह से ऑड है। फिनाइल मर्क्यूरिक एसिड किसी टाइप का एंटीऑक्सीडेंट नहीं होता, ये प्रिजर्वेटिव होते हैं। कैसे होते हैं दोस्तों? प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। ओके, क्या होते हैं? प्रिजर्वेटिव्स। वहीं यदि बात करें एस्कॉर्बिक एसिड, एंटीऑक्सीडेंट होता है बट ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ये आपका सिनर्जिस्ट होता है बट चीलेटिंग एजेंट नहीं होता। एंटीऑक्सीडेंट तो होता है बट चीलेटिंग एजेंट नहीं होता, तो ये ऑप्शन खारिज हो गया। अब उसके बाद चलते हैं citric acid. Citric acid antioxidant तो होता है बट सिनर्जिस्ट कैटेगरी का होता है, नॉट चीलेटिंग एजेंट। तो यहाँ पर बचता क्या है? एंटीऑक्सीडेंट, ऐसा सब्सटेंसेस जो कि ऐसा सब्सटेंस जो कि आपका एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी का भी हो और साथ ही साथ क्या हो, चिलेटिंग एजेंट, दोनों प्रॉपर्टी हो उसकी, एंटीऑक्सीडेंट भी हो और साथ ही साथ क्या हो, चिलेटिंग एजेंट भी हो। तो उसके हिसाब से करेक्ट आंसर बनता है हमारे पास B is the right answer of this question. EDTA, yes, EDTA is the right answer of this question. EDTA सबसे बेस्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन का अगर हम देखें तो। चलिए चेक करते हैं answer. Yes, B is the right answer. आप देख सकते हैं यहाँ पर डिफरेंट टाइप के सब्सटेंसेस। सिनर्जिस्ट में हमें, मैंने आपको बताया था एसिड्स आते हैं, चिलेटिंग एजेंट में आपका ईडीटीए आता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ चलते हैं। For IV infusion bottle, IV infusion bottles, दिमाग पर सबसे पहले IV infusion bottle preparation plastic material with polymer use. कौन सा पॉलीमर यूज करते हैं आईवी वो इन्फ्यूजन बॉटल बनाने के लिए? PVC, polyethylene, nylon, low density polyethylene. तो दोस्तों ये इस टाइप के क्वेश्चंस को हमें याद रखना पड़ेगा कि सिरिंज किससे बनती है, बॉटल किससे बनती है। तो ये करेक्ट आंसर है इसका A is the right answer of this question, polyvinyl chloride. PVC का यूज करके हम लोग आईवी इन्फ्यूजन बॉटल को प्रिपेयर करते हैं। किसका? पीवीसी का यूज करके। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है।
ओके, चलिए तो आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पर डिफरेंट टाइप की प्लास्टिक है। पॉलीप्रोपाइलिन ये मोस्ट वाइडली यूज्ड है because of high melting point. Polyethylene ophthalmic preparation के लिए कंटेनर बनाने के काम आती है। पॉलीस्टायरीन से प्लास्टिक सिरिंजेस बनती हैं। फ्लेक्सिबल पॉलीविनाइल क्लोराइड से बैग्स ऑफ आईवी सॉल्यूशन बनते हैं। नायलॉन और सिलिकॉन रबर से आईवी कैथेटर प्रिपेयर किए जाते हैं। चलिए, isotonic large volume injection content sodium chloride, बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज आइसोटोनिक, इसमें पूछा आइसोटोनिसिटी और लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल। तो लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल है, ठीक है, isotonic large volume injection content कितना परसेंट NaCl रखते हैं, NaCl का कंटेंट कितना होता है, तो हमें रिकॉल करना पड़ेगा कितना परसेंट NaCl आइसोटोनिक होता है। 0.3% weight by volume, 0.5% weight by volume, 0.6% weight by volume and 0.9% weight by volume. तो यहाँ पर देखें आपको पता है फाइव परसेंट, फाइव परसेंट डेक्सट्रोज ले लीजिए या फिर 0.9% NaCl ले लीजिए, ये दोनों के दोनों, ठीक है ना, सोडियम क्लोराइड, ये दोनों के दोनों आपके आइसोटोनिक प्रिपरेशन होती है। किसके कॉन्टेक्स्ट में आइसोटोनिक होती है? ब्लड के कॉन्टेक्स्ट में आइसोटोनिक होती है। तो यहाँ पर ये आइसोटोनिसिटी जो होती है, आइसोटोनिक टोनिसिटी के लिए जो कंसंट्रेशन होता है किसका, सोडियम क्लोराइड का, वो कितना होता है? 0.9% NaCl। कितना दोस्तों? 0.9% NaCl, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर D is the right answer of this question. Yes, D is the right answer of this question. तो आप देख सकते हैं 0.9% NaCl, 1% बोरिक एसिड का ऑस्मोटिक प्रेशर आपके ब्लड के इक्वल होगा और डेफिनेट सी बात है कि ये आपका, अ, आइस ब्लड के आइसो, आइसोटोनिक होगा और इसको आइसोटोनिसिटी को मेजर करने के लिए हम क्रायोस्कोपिक मेथड का यूटिलाइजेशन करते हैं। चलिए आगे बढ़ चलते हैं। Example of blocking agent as an antioxidant used in the sterile preparation. Blocking agent, sodium bisulfite, sodium metabisulfite, ascorbic acid, ascorbic acid ester. तो यहाँ पर ब्लॉकिंग एजेंट, ये ब्लॉकिंग एजेंट क्या होते हैं? चैन ब्लॉकिंग एजेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? चैन ब्लॉकिंग एजेंट। अब हम चैन ब्लॉकिंग एजेंट्स को थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। अगर हम देखें अपने प्रिपरेशंस को, कोई भी लिक्विड डोजेस फॉर्म होता है तो उसको ऑक्सीडेटिव डिग्रेडेशन से प्रिवेंट करने के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? एंटीऑक्सीडेंट्स यूज करते हैं। तो यहाँ पर अगर देखें एंटीऑक्सीडेंट कौन-कौन से होते हैं, एक हो गया chelating agent, then reducing agent.
देन आपका हो गया आपका <clears throat> सिनर्जिस्ट, और लास्ट वन इज दैट आपका चीलेटिंग एजेंट। तो यहाँ पर ब्लॉकिंग एजेंट पूछा गया है। ब्लॉकिंग एजेंट क्या होते हैं? वह सब्सटेंसेस होते हैं, वह एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो oxidation free radical chain reaction को, कौन सी ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेटिव या हम कह सकते हैं oxidative free radical chain reaction को ब्लॉक कर देते हैं। क्या कर देते हैं? ब्लॉक कर देते हैं। Oxidative free radical chain reaction को क्या कर देते हैं? ब्लॉक कर देते हैं। ठीक है, अब इसमें एग्जांपल्स देखते हैं हम। चलिए एग्जाम, एग्जांपल से मिलाते हैं। सोडियम बाइसल्फाइड ब्लॉकिंग एजेंट पूछा है, ये रिड्यूसिंग एजेंट्स होते हैं। क्या होते हैं? रिड्यूसिंग एजेंट। ये आपके सोडियम मेटाबाइसल्फाइड, ये भी आपके रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। एस्कॉर्बिक एसिड अगर देखें तो रिड्यूसिंग एजेंट होने के साथ साथ में सिनर्जिस्ट भी होते हैं। और यदि बात करें मैं एस्कॉर्बिक एसिड एस्टर्स को, तो ये आपके चेन ब्लॉकिंग एजेंट होते हैं। क्या होते हैं? Chain blocking agent. तो ये क्वेश्चन के हिसाब से इसका आंसर क्या होगा? डी। क्या होगा? एस्कॉर्बिक एसिड एस्टर्स। क्या होगा करेक्ट आंसर दो, दोस्तों? एस्कॉर्बिक एसिड एस्टर्स। तो एस्कॉर्बिक एसिड एस्टर्स के अलावा क्या और कंपाउंड्स भी होते हैं जो कि चिलेट, चेन ब्लॉकिंग एजेंट का काम करते हैं? जी हाँ, और भी होते हैं, जैसे आपका B H T butylated hydroxy anisole, B H T butylated hydroxy, B H A butylated hydroxy anisole, B S T butylated hydroxy toluene और विटामिन ई भी जो होते हैं आपके चेन ब्लॉकिंग एजेंट का काम करते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, जितने भी चेन ब्लॉकिंग एजेंट्स होते हैं ना, वो सब के सब क्या होते हैं? ऑयल सॉल्युबल सब्सटेंसेस होते हैं। कैसे होते हैं? ऑयल सॉल्युबल सब्सटेंसेस। तो इस क्वेश्चन के हिसाब से जो करेक्ट आंसर निकल के आएगा हमारे पास, कौन सा आएगा? आपका डी, एस्कॉर्बिक एसिड एस्टर्स। चलिए आगे बढ़ चलते हैं, आंसर देखते हैं। D is the right answer. और हम देख सकते हैं यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट के एग्जाम्पल और चेन ब्लॉकिंग एजेंट्स के एग्जाम्पल्स। चलिए आप लोगों के लिए दोस्तों एक खास खबर या कह सकते हैं important information, OSSC government pharmacist vacancy जैसे कि आपको पता है अनाउंस हो चुकी है। Eleven, tenth, one thousand two hundred vacancies आप लोगों के लिए उड़ीसा गवर्नमेंट ने अनाउंस की है, इन पर आपका एग्जाम होना है। तो चलिए ये काम हो गया उड़ीसा गवर्नमेंट की तरफ से। जीडीसी आपके लिए, जीडीसी क्या कर रहा है इस एग्जाम के लिए? तो दोस्तों जीडीसी आपके लिए लेकर आया है इस एग्जाम की तैयारी के लिए एक इंपॉर्टेंट CRASH COURSE जिसका नाम है Ji, Orissa pharmacist exam crash course, जिसमें आपको लाइव क्लासेस होने वाली हैं। तो इस लाइव क्लासेस में आप देख सकते हैं कि क्या क्या आपको मिलने वाला है। लाइव क्लासेस तो मिलेंगी मिलेंगी, साथ ही साथ online test series, pre recorded videos और e-notes मिलने वाले हैं। और प्राइस देखिए, प्राइस कितना कम है आपका इस मुकाबले में। देखिए टेन थाउजेंड जो एक्चुअल प्राइस था वो आपको ये प्राइस आपको मिल रहा है only one thousand nine hundred ninety nine rupees में। ये पूरा का पूरा आपको पैकेज मिल रहा है। इस पैकेज में इतनी सारी आपको सुविधाएँ मिलने वाली है, लाइव क्लासेस मिलेगी, online test series, pre recorded lecture और e-notes. तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आप अगर इस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस, इस क्लास, इन क्लासेस से या कह सकते हैं इस पैकेज से आपको डेफिनेटली अपने एग्जाम की तैयारी में काफी कुछ हेल्प मिलने वाली है और हो सकता है कि इसके माध्यम से आप डेफिनेटली अपने एग्जाम को क्रैक कर पाओगे। तो देर मत करिए, जल्दी से जल्दी कोर्स ज्वाइन कीजिए और अपनी तैयारी को बढ़ाइए। चलिए थैंक यू, आगे बढ़ते हैं। Next question 1188, for the preparation of freeze dried product which type of rubber closure are used. ये आपको याद रखना पड़ेगा। हम फ्रीज ड्राइंग करते हैं, फ्रीज ड्राइंग क्या होती है, एक प्रोसेस होती है जिसमें हम क्या करते हैं, जो आपका डोजेस फॉर्म है उसका हम लिक्विड क्या कर लेते हैं, विड्रॉ कर देते हैं या सेपरेट कर देते हैं और हमें एक सॉलिड पाउडर मिल जाता है। क्या मिल जाता है हमें? सॉलिड पाउडर मिल जाता है। तो लिक्विड को सेपरेट करने की जो प्रोसेस है, ड्राइंग प्रोसेस होता है, फ्रीज ड्राइंग या लायोफिलाइजेशन बोलते हैं। इसके लिए आपको कौन से क्लोजर यूज करते हैं आप वाइल्स में? पंक्चर, प्लंग्ड, स्लॉटेड और डिस्क शेप। तो दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर है स्लॉटेड। फ्रीज ड्राइड प्रोडक्ट के केस में आपको स्लॉटेड क्लोजर्स यूज करने पड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का, इस तरीके का जो क्लोजर होते हैं वो स्लॉटेड क्लोजर कैटेगरी में आते हैं। चलिए चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। Question number 1189, the most common emulsifying agent used in the parenteral preparation is. Options are option A lecithin, option B borax, option C methyl cellulose और ऑप्शन डी जिलेटिन। चलिए ऑप्शंस को चेक करते हैं। इनमें पूछा गया है कि most common use emulsifying agent अगर हम बात करें यहाँ पर, तो अगर हम बात करें तो बोरेक्स एज सच यहाँ पर इमल्सीफाइंग एजेंट यूज नहीं किया जाता, तो ये तो ऑप्शन वैसे ही कैंसिल हो गया बोरेक्स वाला। अब बचता है आपका दूसरे ऑप्शंस बचते हैं कौन कौन से, आपका मिथाइल सेलुलोज और जिलेटिन वाला ऑप्शन बचता है। ये जनरल इमल्सीफाइंग एजेंट यूज करते हैं इनको, लेकिन यहाँ पर पर्टिकुलरली बात हो रही है किसके बारे में, पेरेंटल प्रिपरेशन के लिए। तो यहाँ पर एक पेरेंटल प्रिपरेशन में यदि हम बात करें तो इमल्सीफाइंग एजेंट जो होगा वो स्पेसिफिक टाइप का इमल्सीफाइंग एजेंट यूज होगा। देखिए मोस्ट कॉमन जो इमल्सीफाइंग एजेंट होते हैं उसमें अगर हम बात करें तो आपके सरफेस एक्टिव एजेंट्स आते हैं, आपके अगर हम बात करें सरफेस एक्टिव एजेंट्स के अलावा हाइड्रोकोलॉइड्स आते हैं जिसमें आपके सेलुलोज के डेरिवेटिव्स होते हैं, कुछ गम्स होती हैं। इसके अलावा यदि हम बात करें तो बोरेक्स जैसे सब्सटेंस भी, सॉरी बेंटोनाइट्स, बीगम बेंटोनाइट जैसे सब्सटेंसेस भी होते हैं जो कि क्या काम करते हैं आपके एज आ, अगर हम बात करें तो एज आ ये आपके इमल्सीफाइंग एजेंट का काम करते हैं। लेकिन यदि हम, लेकिन यदि हम पर्टिकुलरली बात करें, पर्टिकुलरली बात करें किसके लिए, इमल्शन के लिए अगर हम बात करें कि इमल्शन, सॉरी पेरेंटल इमल्शन के लिए बात करें कि पेरेंटल इमल्शन में किस टाइप का इमल्सीफाइंग एजेंट यूज होता है, तो यहाँ पर बड़ा सीधा सा आंसर है कि यहाँ पर lecithin, lecithin as a emulsifying agent हम लोग यूज करते हैं। कौन सा? लेसिथिन। क्यों यूज करते हैं लेसिथिन? लेसिथिन को यूज करने के पीछे का कारण क्या है? लेसिथिन जो होता है आपका हाईली बायोकम्पेटेबल होता है। और अगर हम कैटेगरी वाइज बात करें तो एम्फोटेरिक टाइप का ये सर्फेक्टेंट होता है। किस टाइप का? एम्फोटेरिक टाइप का सर्फेक्टेंट होता है। तो डेफिनेटली आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो पेरेंटल प्रिपरेशन के लिए। तो पेरेंटल प्रिपरेशन के लिए अगर स्पेशली अगर आपसे पूछा जाए कि किस टाइप का आ, किस कौन इमल्सीफाइंग एजेंट यूज किया, किया जाएगा प्राइमरली तौर पर, तो प्राइमरली तौर पर हम लेसिथिन को यूज करेंगे। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा दोस्तों? A is the right answer of this question. देख सकते हैं आप इमल्सीफाइंग एजेंट्स क्या होते हैं। Emulsifying agents are those substances which provide the stability of the emulsion. Emulsion को स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं और इमल्शन का जो इंटरनल फेज ग्लोब्यूल्स होता है उसके अराउंड एक लेयर फॉर्मेशन कर लेते हैं। कौन? आपके इमल्सीफाइंग एजेंट्स। तो यहाँ पर आपको देख, देख सकते हैं पॉलीसॉर्बेट 80, लेसिथिन और प्रोपाइलिन ग्लाइकोल हम यहाँ पर एज ए इमल्सीफायर यूज कर सकते हैं पेरेंटल प्रिपरेशंस के लिए। चलिए आगे चलते हैं, हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 1190, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, बायो अवेलेबिलिटी से लिया गया क्वेश्चन है। तो यहाँ पर सीक्वेंस जानना है कि इसमें बायो अवेलेबिलिटी किसकी हाई होती है और किसकी लोएस्ट होती है। तो सीक्वेंस में अगर देखें ऑर्डर के हिसाब से अगर ऑप्शंस देखें तो parenteral is greater than oral is greater than topical is greater than rectal. Option B parenteral is greater, greater than oral is greater than rectal is greater than topical. Option C parenteral is greater than rectal is greater than oral is greater than topical and option D parenteral is greater than topical is greater than oral than rectal. तो यहाँ पर एक चार ऑप्शंस में जो चारों ऑप्शंस है उसमें एक चीज सबसे ज्यादा कॉमन है कि पेरेंटल की बायो अवेलेबिलिटी तो सबसे हाई है, आप देख सकते हैं यहाँ पर सभी ऑप्शंस में। तो पेरेंटल से हम आंसर नहीं निकाल सकते, लेकिन हमें थोड़ा सा आगे चलना पड़ेगा, थोड़ा आगे सोचना पड़ेगा। नेक्स्ट जो बायो अवेलेबिलिटी हाई होती है वो ओरल रूट की होती है। किसकी? ओरल रूट की। तो यहाँ पर ए और बी ऑप्शन में ओरल रूट पेरेंटल के बाद दिया गया है, तो सी और डी नहीं होंगे, इस पर हम विचार बिल्कुल नहीं करेंगे। अब बचता अब क्वेश्चन थोड़ा सा और स्पेसिफिक हो गया कि अब टॉपिकल और रेक्टल में से देखना कि टॉपिकल की ज्यादा होती है रेक्टल की ज्यादा होती है। तो हम यदि बात करें कि टॉपिकल की बायो अवेलेबिलिटी सबसे कम होती है, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड रूट होता है अगर हम इसके बारे में बात करें, और बायो अवेलेबिलिटी यहाँ बहुत कम मिलती है, मुश्किल से five to ten percent bio availability मिलेगी। रेक्टल में इससे कहीं ज़्यादा बायो अवेलेबिलिटी मिलती है क्योंकि rectal is the part of enteral route, तो बायो अवेलेबिलिटी डेफिनेटली ज़्यादा तो होगी, टॉपिकल से ज़्यादा होगी बट ओरल से कम होगी। तो यहाँ पर जो करेक्ट सीक्वेंस बनेगा वो पेरेंटल की सबसे ज़्यादा, देन ओरल, देन रेक्टल, और सबसे कम क्या होगा आपका टॉपिकल। तो इसके हिसाब से अगर देखें बायो अवेलेबिलिटी का सीक्वेंस देखें तो सबसे ज़्यादा बा-, अ, जो सबसे ज़्यादा बायो अवेलेबिलिटी पेरेंटल की है, तो इसके हिसाब से जो आंसर है वो बी आंसर होगा। बायो अवेलेबिलिटी का मतलब क्या होता है, अगर बायो अवेलेबिलिटी टर्म आया rate and extent of drug absorption, तो यहाँ पर अगर पेरेंटल में देखें तो ड्रग अब्जॉर्प्शन जैसी चीज़ नहीं होती, अब्जॉर्प्शन सीधा बाईपास हो जाता है। तो यहाँ पर पेरेंटल में हम बायो अवेलेबिलिटी 100% कंसीडर करते हैं। यहाँ पर बायो अवेलेबिलिटी 100% तो नहीं होती, 100% तो थोड़ा सा कम होती है, फिर रेक्टल और लास्ट में सबसे कम होती है टॉपिकल की बायो अवेलेबिलिटी। तो इसके हिसाब से जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, B is the right answer of this question. Yes, तो देख सकते हैं आप पेरेंटल सबसे ज्यादा, देन ओरल, देन रेक्टल और टॉपिकल। चलिए क्वेश्चन नंबर इलेवन नाइन वन, ग्यारह सौ इक्यानवे, eleven hundred nineteen one, ninety one, which type of glass use for packaging of dry powder? Dry powder की पैकेजिंग के लिए कौन सा पाउडर हम लोग यूज करते हैं? Type 1, type 2, type 3 and type 4। 4 type के ग्लास हैं, तो हम पहले इस देख लें कि कौन से ग्लास में क्या यूज करते हैं तो पता चल जाएगा। यहाँ पर, यहाँ पर टाइप 4 नॉन पेरेंटल के लिए यूज होता है, मतलब अदर देन पेरेंटल प्रिपरेशन के लिए, तो ये तो होगा नहीं ऑप्शन, इसको कैंसिल कर देते हैं पहले से। अब हमें इन तीन ऑप्शंस पर बात करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर टाइप 1 जो होता है बफर्ड और अनबफर्ड, किस टाइप की, buffered and unbuffered aqueous solution के लिए हम लोग यूज करते हैं इसको। Buffered and unbuffered aqueous solutions के लिए हम इसको यूज करते हैं। ओके, तो ये तो होगा नहीं कि ड्राई पाउडर पूछा है। टाइप 2 जो होता है स्पेशली ऐसी प्रिपरेशन, एक्वस प्रिपरेशन जिनका पीएच कैसा होता है, लेस देन 7 होता है, उसके लिए यूज करते हैं। टाइप 3 जो होता है आपकी ऑयली प्रिपरेशन, स्पेशली बात करें तो ऑयली प्रिपरेशन और ड्राई पाउडर्स के लिए हम यूज करते हैं। ऑयली प्रिपरेशन और ड्राई पाउडर्स के लिए हम इसको यूज करते हैं। ओके, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन के हिसाब से जो करेक्ट आंसर हमारे पास होगा ये C is the right answer. तो हम कह सकते हैं कि ड्राई पाउडर्स की पैकेजिंग के लिए हम कौन सा टाइप 3 यानी आपका सोडा लाइम ग्लास, ठीक है ना, कौन सा सोडा लाइम ग्लास, यूज करेंगे, क्योंकि type 3 soda lime glass, type 2 treated soda lime glass और टाइप 1 बोरोसिलिकेट ग्लास होता है। तो सोडा लाइम ग्लास यानी टाइप 3 ग्लास आप ऑयली और ड्राई पाउडर के लिए यूज करोगे तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, C is the right answer of this question. और आप देख सकते हैं यहाँ पर इसकी एप्लीकेशन, बफर्ड और अनबफर्ड एक्वस सॉल्यूशन के लिए टाइप 1, बफर्ड एक्वस सॉल्यूशन का पीएच बिलो 7 होता है उनके लिए टाइप 2, और कभी कभार ड्राई पाउडर ऑलिजिनस सब्सटेंस के लिए यूज करते हैं, लेकिन मेनली अगर बात करें तो टाइप 3 को यूज किया जाता है dry powder and oleaginous preparations के लिए। ओके, चलिए next question, non aqueous oily vehicle. चलिए non aqueous oily vehicle use for the depot formulation. तो यहां पर अगर देखें arachis oil, ethyl alcohol, propylene glycol, glycerol, ये सभी के सभी नॉन एक्वस हैं। नॉन एक्वस का मतलब होता है other than water, okay, other than water. Okay, अब इसमें थोड़ा सा आगे चलते हैं, ऑयली व्हीकल। तो इथाइल अल्कोहल जो होता है, जो, जो क्या होता है, water miscible non aqueous vehicle होगा। वाटर मिसिबल, हमें नॉन एक्वस ऑयली व्हीकल मतलब water immiscible non aqueous vehicle को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये तो हो गया आपका एल्कोहल, तो ये water miscible non aqueous vehicle होता है, ऑयली तो होता नहीं है। प्रो-, प्रोपाइलिन ग्लाइकोल भी ऑयली नहीं होता, ग्लिसरीन भी ऑयली नहीं होता। ये सब किस में आते हैं आपके एल्कोहल्स में आते हैं। और एल्कोहल्स क्या होते हैं, नॉन ऑयली सब्सटेंसेस होते हैं, मतलब नॉन एक्वस तो होते हैं, साथ ही साथ नॉन ऑयली भी होते हैं। ये non aqueous, non oily, okay, non aqueous और ऑयल, नॉन ऑयली व्हीकल होते हैं। तो यहां पर क्या बचता है हमारे पास, एक ही ऑप्शन बचता है, कौन सा, अराचिस ऑयल। अराचिस ऑयल आपका नॉन एक्वस भी है और ऑयली प्रिपरेशन है, और डिपॉट फॉर्मुलेशन के लिए आप इसको यूज कर सकते हो। किसके लिए दोस्तों, डिपॉट फॉर्मुलेशन के लिए आप इसको यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर, यहाँ पर A is the right answer of this question. Yes, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर डिफरेंट टाइप के aqueous vehicle, water miscible vehicle, non aqueous oily vehicle, उसमें अराचिस ऑयल आप यूज कर सकते हो। Next question 1193, which of the following is used as an antioxidant for aqueous injection? Yes, antioxidant है और एक्वस इंजेक्शन के लिए यूज किया जाना है, ठीक है, एंटीऑक्सीडेंट और एक्वस इंजेक्शन के लिए। तो यहां पर देखें थायोमर्साल, थायोमर्साल जो होता है आपका प्रिजर्वेटिव होता है, not antioxidant, mercurial preservative. Thiocarbamide और थायो सेमी कार्बाजाइड ये भी इस तरीके से यूज नहीं किए जाते किसी पर्पज से, पेरेंटल से। हाँ, लेकिन थायोयूरिया, थायोयूरिया जो होता है आपका एंटीऑक्सीडेंट होता है और वो रिड्यूसिंग एजेंट कैटेगरी का होता है। किस कैटेगरी का? एंटीऑक्सीडेंट रिड्यूसिंग एजेंट कैटेगरी का होता है। और ये कैसा होता है? बा-, आ, वाटर सॉल्युबल होता है।
कैसा होता है? वाटर सॉल्युबल। तो डेफिनेटली आप इसको एक्वस इंजेक्शन में यूज कर सकते हो। किसमें यूज कर सकते हो? एक्वस इंजेक्शन में। तो इसके हिसाब से इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हमें निकल के आएगा वो क्वेश्चन आंसर निकल के आएगा 1193 का सही answer thiourea. C is the right answer of this question. चलिए चेक करते हैं। Yes, C is the right answer of this question. तो आप देख सकते हैं ascorbic acid, sodium bisulphide, sodium metabisulphide और थायोयूरिया रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं जो कि एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं। इसमें थायोयूरिया वाटर सॉल्युबल भी होता है और एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। चलिए, which among the following is a class 1 method used for rendering a solution of drug isotonic with the body fluid? मतलब इनमें से कौन सी मेथड क्लास 1 मेथड है जो कि सॉल्यूशन को, जिसकी हेल्प से हम आइसोटोनिसिटी को हम मेंटेन करते हैं, मतलब आइसोटोनिसिटी एक तरीके से क्या करते हैं, मेजर करते हैं, मेंटेन करते हैं। तो यहाँ पर मेथड है cryoscopic method, White Vincent method, Sproul method और हैमरलैंड मेथड। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका, जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका क्रायोस्कोपिक मेथड। कौन सा? Cryoscopic method. तो अलग-अलग क्लास की मेथड आप देख सकते हैं। क्लास 1 मेथड जो है आपकी टोनोसिटी एडजस्टमेंट की मेथड है आपकी क्रायोस्कोपिक मेथड। इसमें आपका, आ, क्रायोस्कोपिक मेथड के अलावा सोडियम क्लोराइड इक्विवेलेंट मेथड, इससे हम टोनोसिटी एडजस्ट करते हैं। क्या करते हैं? टोनोसिटी एडजस्ट करते हैं हमारी प्रिपरेशन की कि कितनी टोनोसिटी हमें रिक्वायर्ड है। क्लास 2 मेथड में आपकी, अ, व्हाइट विंसेट और स्प्रॉल मेथड को आप यूटिलाइज करते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए कि जो बच्चे OSSSC government, अ, जो वैकेंसीज जो अनाउंस की हैं उड़ीसा गव-, उड़ीसा गवर्नमेंट ने, उनके लिए GDC लेकर आया आपके लिए फ्री ऑनलाइन टेस्ट सीरीज, जिसमें आप Pharmacist Vacancy और साथ ही साथ मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर वैकेंसीज की तैयारी कर सकते हैं। और ये टेस्ट सीरीज टोटली आप लोगों के लिए फ्री है। इसके थ्रू आप इन जो आपके OSSSC government, अ, Pharmacist exam और government multipurpose health worker exam की तैयारी का आप लाभ ले सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, केवल और केवल जाकर आपको ग्लू-, अ, गूगल प्ले स्टोर पर जाकर ये GDC CLASSES APP को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है, रजिस्टर करना है और उसके बाद ये कोर्सेस आपको दिखाई देने लगेंगे। तो डेफिनेटली आप इन कोर्सेज का एडवांटेज ले सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। Which of the following is an anti microbial preservative? इनमें से कौन सा एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव होता है? एसिटिक एसिड अगर हम बात करें एज सच यूज नहीं किया जाता, कोई प्रिजर्वेटिव टाइप का सब्सटेंस नहीं होता। अगर हम देखें EDTA जो होता है चीलेटिंग एजेंट होता है। कौन सा? चीलेटिंग एजेंट, और ये एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। मैनिटॉल आपका बल्किंग एजेंट होता है। क्या होता है? बल्किंग एजेंट। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव, तो यहाँ पर एक केवल एक ही ऑप्शन बचता है, कौन सा? बी, थायोमर्साल। थायोमर्साल जो होते हैं आपके मर्क्यूरियल्स एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव्स होते हैं।
एंटी माइक्रोबियल सब्सटेंस रहते हैं, इनको प्रिजर्वेटिव भी बोल सकते हैं, और ये आपके पेरेंटल प्रिपरेशन में यूटिलाइज किए जाते हैं। थायोमर्साल, पीएमए, पीएमएन, ये सब एंटी माइक्रोबियल प्रिजर्वेटिव हैं जो कि मर्क्यूरियल्स कैटेगरी में आते हैं। चलिए करेक्ट आंसर देखते हैं। <clears throat> B is the right answer. आप देख सकते हैं यहाँ पर डिफरेंट टाइप के acetic acid, adipic acid, benzoic acid, sodium carbonate, sodium, sodium bicarbonate buffering agent होते हैं। थायोमर्साल और पैराबेंस आपके प्रिजर्वेटिव होते हैं। EDTA, disodium edetate chelating agent होते हैं। ग्लिसरीन और niacinamide stabiliser, sodium chloride, mannitol tonicity modifier या बल्किंग एजेंट का काम करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर जब बात करते हैं, the large volume parenteral content of fluid. Large volume parenteral का मतलब क्या होता है, कितना फ्लूइड होता है? 25 M L to 50 M L, up to 75 M L, more than 100 M L, more than 1000 M L. तो देखिए आपकी जो पेरेंटल प्रिपरेशंस होती हैं वॉल्यूम के हिसाब से अगर हम बात करें तो दो टाइप की होती हैं। कितने टाइप की? टू टाइप्स की। एक स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल्स और दूसरी होती है आपकी large volume parenteral. Okay, small volume और लार्ज वॉल्यूम। तो इसमें स्मॉल वॉल्यूम का मतलब क्या होता है कि प्रिपरेशन का वॉल्यूम कितना, अप टू 100 एम एल, मतलब ऐसी प्रिपरेशन इनका वॉल्यूम अप टू 100 एम एल होता है, मतलब 100 एम एल और 100 एम एल और लेस देन 100 एम एल, 100 एम एल और लेस देन 100 एम एल, तो इसको बोलते हैं स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल। और ऐसी प्रिपरेशन जिनका वॉल्यूम मोर देन कितना, मोर देन 100 एम एल होता है, उनको बोलते हैं लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल। तो यहाँ पर देखेंगे 25 टू 50 ये स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल हो गया, अप टू 75 ये भी स्मॉल वॉल्यूम पेरेंटल हो गया। ये तो बहुत ज़्यादा होगा, इससे इतना वॉल्यूम होता नहीं किसी लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल का, 1000 एम एल से ज़्यादा नहीं होता, मैक्सिमम 1000 एम एल होता है। कितना होता है? मैक्सिमम 1000 एम एल। तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा, तो बचता है कि हमारे पास C option, more than 100 M L. More than 100 M L जब वॉल्यूम होगा प्रिपरेशन का तो उसको हम लार्ज वॉल्यूम पेरेंटल कंसीडर कर सकते हैं। ओके, चलिए देखते हैं correct answer. Yes, C is the right answer. Okay, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये डिफरेंट टाइप की प्रिपरेशंस होती है आपकी, सिंगल डोज, मल्टी डोज और स्मॉल वॉल्यूम, लार्ज वॉल्यूम। और ज़्यादातर जो लार्ज वॉल्यूम होते हैं वो सिंगल डोज होते हैं। ओके, चलिए, all of the following glasses container of parenteral following powder glass test except highly resistant soda lime borosilicate glass, treated soda lime glass, soda lime glass, general purpose soda lime glass. ये अगर देखें हम ग्लासेस के बारे में बात करें, टाइप 1 ग्लास होता है, ये टाइप 2 ग्लास होता है, ये टाइप 3 ग्लास होता है और इसको टाइप 4 ग्लास बोलते हैं। तो आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बताना चाहूँगा कि टाइप 1 के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट यूज़ करते हैं, टाइप 3 के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट यूज़ करते हैं, टाइप 4 के लिए भी पाउडर ग्लास टेस्ट यूज़ करते हैं, टाइप 2 के लिए आपका वाटर अटैक टेस्ट यूज़ किया जाता है।
कौन सा test? Water attack test. Question में क्या पूछा गया है? All of the following glass container of parenteral following powder glass test except, मतलब किसमें पाउडर ग्लास टेस्ट नहीं लगाया जाता? तो ऑब्वियस सी बात है कि ट्रीटेड सोडा लाइम ग्लास जो होता है इसमें पाउडर टेस्ट नहीं लगाया जाता। इसके लिए, इसके लिए टेस्ट करने के लिए हम लोग वाटर अटैक टेस्ट यूज करते हैं। चलिए आंसर देख लेते हैं, आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का। जी हाँ, B is the right answer of this question. आगे बढ़ चलते हैं, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टाइप वन के लिए पाउडर ग्लास का टेस्ट, टाइप टू के लिए वाटर, वाटर अटैक, टाइप थ्री के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट और टाइप फोर के लिए पाउडर ग्लास टेस्ट आप यूटिलाइज करते हो। Next question 1198, class 10,000 area is referred to as manufacturing area, aseptic area, clean room, warehouse. तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो यहाँ पर एसेप्टिक एरिया जो होता है आपका क्लास 100 को बोलते हैं, ओके, क्लास 100। और क्लीन रूम और वेयर हाउसिंग आपकी क्लास 1 लाख रूम होता है। कौन सा होता है क्लास, अगर हम बात करें 1 लाख रूम को, ये भी क्लास 1 लाख रूम होता है। लेकिन जो क्लास 10,000 एरिया होता है वो इस टाइप की प्रिपरेशन जो कि फिल्टर होगा, प्रिपरेशन जिनका फिल्ट्रेशन होगा उनके लिए उन उस एरिया, जिस एरिया में आपकी ऐसी प्रिपरेशन जो कि मैन्युफैक्चर होने के बाद फिल्टर की जाने वाली है उनके लिए आपको आप क्लास 10,000 एरिया में, अ, फॉलो करते हो, क्लास 1000 एरिया यूज करते हो उसके लिए, तो मैन्युफैक्चरिंग एरिया कहलाता है। तो यहाँ पर दोस्तों इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए मैन्युफैक्चरिंग एरिया। तो आप देख सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग एरिया क्लास 10,000। चलिए आगे बढ़ चलते हैं। Bulking agent used in freeze dried product, KCl, NaCl, mannitol और अकेशिया। तो यदि बल्किंग प्रोजेक्ट के बारे में बात करें तो ये KCl और NaCl आपके टोनोसिटी एडजस्टिंग एजेंट होते हैं। अगर बात करें टोनोसिटी एडजस्टिंग एजेंट है। अकेसिया आपका सस्पेंडिंग एजेंट है और एमल्सीफाइंग एजेंट भी हो सकता है। लेकिन मैनिटॉल यहाँ पर बात करें तो मैनिटॉल यहाँ पर फ्रीज ड्राइड प्रोडक्ट में किसका काम करता है, आपका बल्किंग एजेंट का काम करता है। Okay, mannitol freeze freeze dried product के लिए बल्किंग एजेंट का काम करता है। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, C is the right answer of this question. Yes, C is the right answer of this question. तो आप देख सकते हैं glycerin, lactose, mannitol, dextrose, sodium chloride, sodium citrate, sorbitol use करते हैं, लेकिन मैनिटॉल मेनली यूज किया जाता है। The amount of dextrose isotonic with blood plasma, dextrose का डेक्सट्रोज कितना परसेंट डेक्सट्रोज आइसोटोनिक होता है ब्लड प्लाज्मा के, 0.5%, 0.5% weight by weight, 0.5% weight by volume, 0.5% volume by volume, 5% weight by weight, weight by volume. तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर 5% weight by volume dextrose isotonic होता है ब्लड प्लाज्मा के, याद रखना है। जैसे one point nine percent N A C L होता है, उसी तरीके से 5% डेक्सट्रोज आइसोटोनिक होता है ब्लड प्लाज्मा के। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी, is the correct answer of this question. Okay, चलिए, तो ये पॉसिबल डिस्क्रिप्शन आप देख सकते हैं यहाँ पर। ओके दोस्तों, थैंक यू सो मच। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट पार्ट में, और अपनी तैयारी को इसी तरीके से कंटिन्यू रखिए। डेफिनेटली आपको एग्जाम में आपकी सक्सेस मिलेगी। तब तक हम लोग मिलते, तब तक अपनी तैयारी को अच्छे से पुख्ता करिए, मजबूत करिए और पढ़ाई को बढ़ाई, बढ़ा, बढ़ाइए। आप अपनी तैयारी अभी जो कर रहे हैं उसका लेवल और इंक्रीज़ कर दीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम की डेट कभी भी आ सकती है। चलिए दोस्तों, तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट पार्ट में कुछ नए क्वेश्चंस के साथ, कुछ नए कंसेप्ट्स के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और पढ़ाई करते रहिए। Thank you so much, take care, bye bye.